दोस्तों, उत्तर प्रदेश में टीजीटी और पीजीटी के आवेदन से संबंधित जितने भी डाउट्स हमारे सामने आ रहे हैं, मैं पूरा प्रयास कर रहा हूं कि सभी डाउट्स आपके सॉल्व होते चलें और इसी क्रम में ये आज का वीडियो है। कल मैंने आपको बताया था कि स्टेप बाय स्टेप आप आवेदन कैसे कर सकते हैं। कुछ बिंदुओं पर जो त्रुटियां लोग कर रहे हैं उसके बारे में भी मैंने आपको अपडेट किया था कि ये जो त्रुटियां हो रही हैं उनसे कैसे बचा जा सकता है। इसके बावजूद ये कुछ कमेंट मैंने उठाए हैं और इनको मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ। सबसे पहले तो ये बात करते हैं कि जाति निवास और EWS के बारे में काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे हैं कि जाति निवास और EWS सर्टिफिकेट के बारे में बताइए। देखिए फ्रेंड्स, आपसे यही कहना चाहूँगा कि आपका जो जाति है और निवास है, EWS पर थोड़ा सा अलग से चर्चा करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जाति और निवास के बारे में। पहला महत्वपूर्ण पहला महत्वपूर्ण बिंदु ये है कि आपका जो जाति और निवास है ये आवेदन के पहले का बना हुआ हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि आवेदन करने के बाद आप बनवाएं तो वो मान्य नहीं रहेगा। जाति और निवास ये आवेदन के पहले का बना हुआ हो। तो कब का बना हुआ हो, मतलब कुछ लोग पूछ रहे हैं कि उनका दो साल तीन साल पुराना है तो क्या चल जाएगा। बस आपको जो है ये चेक कर लेना है कि आपका ये जो जाति है और निवास प्रमाण पत्र है ये ऑनलाइन शो होता है या नहीं होता है। अगर ये ऑनलाइन शो हो रहा है तो आपको नया बनवाने की ज़रूरत नहीं है। अगर ऑनलाइन शो नहीं हो रहा है, यानी कि ऑनलाइन वेरिफिकेशन इनका नहीं हो पा रहा है, तब आपको नया बनवा लेना चाहिए। और मेरी ओर से मैं आपको यही सलाह दूंगा कि जाति और निवास के लिए दो कंडीशंस रखिए। पहली कंडीशन ये कि ऑनलाइन वेरिफिकेशन में ये शो होता हो। दूसरी बात ये कि तीन साल तक का हो तो चलेगा, उसके पहले का है तो अपडेट करवा लीजिए और ज़्यादा पैसे भी नहीं, भी नहीं लगते हैं, तो इसमें कोई किंतु परंतु वाली बात नहीं है। इसके बारे में कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं दिए गए हैं नोटिफिकेशन में, तो बस यही बात समझिए आप कि जब नोटिफिकेशन में कोई बात लिखी नहीं गई है तो हर बात आपको अपने स्वविवेक से पूरी करना है। तो तीन साल तक का है तो मान्य रहेगा, आ, मेरी ओर से है, इससे पुराना भी चल सकता है, लेकिन बशर्ते कि ये ऑनलाइन शो होता हो, ठीक है। तो ये बात अब आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं EWS के बारे में। तो EWS सर्टिफिकेट कितना पुराना होना चाहिए, इसके बारे में वेबसाइट पर ही कुछ गाइडलाइंस दी गई हैं, आइए देख लेते हैं। अच्छा हाँ फ्रेंड्स, एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो लोग उत्तर प्रदेश के हैं बस उनको ही रिजर्वेशन का लाभ मिलेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले तो डोमिसाइल स्टेट उत्तर प्रदेश होना बहुत ही ज़रूरी है। और इसके बाद यहाँ पर आप बाकी के जो ऑप्शन है उसको ऑप्ट कर सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर देखिए आपका ऑप्शन आएगा, अगर आप जनरल चूज करते हैं तो जब आप जनरल चूज करेंगे उसके आगे आपका जो है EWS category के बारे में क्वेश्चन आएगा। तो यहाँ पर यस और नो आपको करना है, लेकिन यहाँ पर कुछ गाइडलाइंस दी गई हैं, उसको एक बार आप देख लीजिए। तो गाइडलाइंस में क्या लिखा गया है पढ़ सकते हैं आप कि आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्गों के अंतर्गत आरक्षण का दावा करने वाले अभ्यर्थी के परिवार की समस्त स्रोतों, वेतन, कृषि, व्यापार और व्यवसाय आदि से आय आवेदन करने के वर्ष के पूर्व वर्ष की आय रुपए आठ लाख से कम हो। बात समझ गए आप? मतलब ये कि EWS उन्हीं को माना जाएगा जिनके परिवार की समस्त स्रोतों से, वेतन से, कृषि से, व्यापार से, व्यवसाय से जो कुल आय है वो आठ लाख रुपए से कम हो। और ये जो आय प्रमाण पत्र होगा, तो आवेदन आप 2022 में कर रहे हैं तो 2021 का होना चाहिए। यहाँ पर आवेदन करने के वर्ष के पूर्व वर्ष की आय यहाँ पर आपको शो करानी है। समझ गए आप? 2022 में आवेदन कर रहे हैं तो ये 2021 का ही होगा। EWS एक साल के लिए ही मान्य होता है। अब आप समझ गए होंगे कि मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ, ठीक है। तो 2021 वाला सर्टिफिकेट बन जाता है बहुत आसानी से, इसमें कोई वो नहीं है, दिक्कत नहीं है। तो ये हो गए आपके पहले क्वेश्चन के सभी आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पर बताया गया है कि TGT PGT फार्म में गलती कैसे ठीक करें। कोई भी गलती आपसे हो जाती है आवेदन करते समय तो फॉर्म को सुधारने का कोई अवसर नहीं मिलेगा आपको, एक बात ध्यान रखिएगा। तो गलती को कैसे सुधारा जाए, तो गलती को सुधारने के लिए एक गाइडलाइन यहाँ पर दी गई है और वो ये है कि ध्यान से देखिएगा कि प्रत्येक विषय और वर्ग के लिए मात्र एक ही आवेदन मान्य होगा। यदि किसी त्रुटि के कारण अगर आपसे कोई गलती हो जाती है तो एक से अधिक आवेदन किए जाते हैं तो अंतिम आवेदन मान्य होगा, शेष निरस्त समझे जाएंगे। अब यहाँ पर एक बात ध्यान से समझ लीजिए, वो ये है कि अगर मान लेते हैं फॉर्म भरते समय आपसे कोई त्रुटि हो ही जाती है, तब आप दूसरा आवेदन करेंगे जिसमें उस त्रुटि को आप ठीक कर लेंगे। दोबारा से रजिस्ट्रेशन होगा, फीस जमा होगी, फाइनल प्रिंट करेंगे आप, सारी जो प्रक्रिया होगी फॉर्म फिलिंग की वो करनी पड़ेगी, दूसरा फॉर्म आपको भरना पड़ेगा। और जो फॉर्म आप वहाँ पर भर रहे होंगे तो जो करेक्ट हो उसी के रजिस्ट्रेशन वाले फॉर्म पर आप परीक्षा दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो शेष फॉर्म है वो निरस्त समझे जाएंगे। लेकिन आपको जो है जब आप चेक करेंगे तो जब एडमिट कार्ड आप चेक करेंगे तो दोनों पर एडमिट कार्ड जारी हो जाएगा, पहले वाले फॉर्म पर भी जिसमें आपने गलती की थी, दूसरे वाले फॉर्म पर भी जिसको आपने करेक्ट किया था। तो जो करेक्ट आपको लगे फॉर्म, जो फॉर्म आपको सही लगे उसी रजिस्ट्रेशन वाले का एडमिट कार्ड डाउनलोड करके आप परीक्षा में बैठिएगा, ठीक है। समझ गए बात आप? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए।
हाँ, बालक और बालिका वर्ग किसमें आवेदन करें, एक बात ध्यान समझिए, और वो बात यहाँ पर लिखी भी गई है कि कोई पुरुष अभ्यर्थी किसी बालिका संस्था में किसी अध्यापक के पद पर नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होगा। अगर आप पुरुष हैं तो महिलाओं की सीट पर मत जाइएगा। महिला जो हैं वो पुरुषों की सीट पर भी आवेदन कर सकती हैं, महिलाओं की सीट पर भी आवेदन कर सकती हैं, दोनों पर नहीं कर पाएंगी। ये उनको डिसीजन लेना होगा कि वो पुरुष वाली सीट पर जाएंगी या महिला वाली सीट पर जाएंगी। महिलाओं की सीट पर आवेदन कम होते हैं, पुरुषों की सीट ज़्यादा होती है, आवेदन ज़्यादा होते हैं, मेरिट लगभग बराबर ही जाती है, लेकिन कुछ निश्चित तौर से कहा नहीं जा सकता। तो यहाँ पर एक बात ध्यान रखिएगा कि अगर कोई पुरुष है, वह नेत्रहीन है, तो संगीत विषय के लिए वो महिला कैटेगरी में आवेदन बालिका विद्यालय के लिए कर सकता है। बाकी चीज़ें यहाँ पर स्पष्ट हैं कि कोई पुरुष अभ्यर्थी किसी बालिका संस्था में किसी अध्यापक के पद पर नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होगा। महिलाएं जो हैं वो आवेदन दोनों में कर सकती हैं, उनको डिसीजन लेना होगा कि वो पुरुषों वाले वर्ग में रहेंगी या महिलाओं वाले वर्ग में रहेंगी। यहाँ पर लिखा गया है कि महिला अभ्यर्थी बालक और बालिका दोनों वर्गों के विद्यालयों के लिए पात्र हैं, लेकिन आवेदन पत्र में उनको इस बात का उल्लेख करना होगा और बताना होगा कि वो किसमें आवेदन कर रही हैं। समझ गए आप? फिर देखिए, रिजर्व कैटेगरी में आवेदन करें या जनरल में। कई बार कई सवाल आ रहे हैं कि जैसे कि अ, कोई रिजर्व कैटेगरी है, ओबीसी है, एससी है या फिर एसटी है, अ, या तो सीटें नहीं हैं, एस सी, एस टी या ओबीसी की, या फिर सीटों की संख्या कम है, तो ऐसी कंडीशन में क्या करें? तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप अपनी कैटेगरी में ही आवेदन करिएगा, इससे आपको दो फायदा मिलेगा। आपको अपनी कैटेगरी की सीटें तो मिलेंगी ही, प्लस जनरल की सीटें तो सबके लिए होती हैं, तो उसमें भी आप रहेंगे। और यहाँ पर क्योंकि उम्र की कोई बाध्यता नहीं है तो कोई दिक्कत आपको आने वाली नहीं है। आपकी उम्र चाहे जो हो, अपनी कैटेगरी में ही आप आवेदन करें, इसी से आपको लाभ रहेगा। क्योंकि अपनी कैटेगरी में जब आप आवेदन करेंगे तो आपकी कैटेगरी की सीटें भी आपके पक्ष में रहेंगी, प्लस जनरल की सीटें भी आपके पक्ष में रहेंगी। समझ गए आप? ऐसा नहीं है कि अगर मान लेते हैं कि एससी में सीटें नहीं हैं, जनरल में सीटें दी गई हैं, तो आपको जनरल में आवेदन करना होगा। नहीं, आप एससी में ही आवेदन करें, जनरल की सीटें तो आपको ऑटोमेटिकली मिल जाती हैं। ठीक है, रिजर्व कैटेगरी में आवेदन करें जनरल में, ये बात अब आप समझ गए होंगे। हाई स्कूल में नाम के आगे, कुछ लड़कियों के नाम के आगे KM लिखा रहता है, कुमारी लिखा रहता है, तो फॉर्म भरते समय ये KM उनको नहीं लिखना है भाई। ये बात मैं कई बार बता चुका हूँ और इसके बावजूद कई लोगों ने कमेंट किया था, इसलिए बता रहा हूँ कि KM नहीं लिखना है, आपको बस अपना नाम डाल देना है। रजिस्ट्रेशन को रिप्रिंट कैसे करें? रजिस्ट्रेशन कर, तो कर लिया आपने, लेकिन उसको रीप्रिंट करना है तो कैसे कर सकते हैं, ये मैं आगे, आगे आपको बता रहा हूँ। और इसके लिए आपको क्या करना है कि ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाना है। देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है कि ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आपको आ जाना है। यहाँ नो योर रजिस्ट्रेशन नंबर पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको अपना नाम डालना है और फादर्स हस्बैंड नेम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, वेरिफिकेशन कोड डाल के सर्च कर लेना है, ठीक है। आपको अपना क्या मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। और उसके बाद फिर उसके बाद फिर आप जो है अपना फॉर्म यहाँ पर जो है डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें कंप्लीट फॉर्म आपको मिल जाएगा। जब आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है तब आप यहाँ पर प्रिंट डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करिए और फटाफट अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालिए, ट्रांजैक्शन आईडी मुझे तो मिल ही जाएगी आपको, ये डाल दीजिए, ट्रांजैक्शन डेट डाल दीजिए, date of birth, select gender, बाकी जानकारी डाल के आप यहाँ पर प्रोसीड बटन पर क्लिक करके अपना फॉर्म आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये प्रोसेस रहेगा। फिर देखिए रिजल्ट जारी हो गया है पर मार्कशीट नहीं है तो क्या करें। देखो फ्रेंड्स, एक बात ध्यान रखिएगा कि आवेदन से पहले आपके पास, अगर आप अपीयरिंग में हैं तो आप आवेदन कर नहीं पाएंगे, पहली बात। लेकिन अगर आपका रिजल्ट जारी हो गया है, आपको प्राप्तांक और पूर्णांक यानी कि ऑब्टेन मार्क और टोटल मार्क आपको पता है, आपको प्राप्तांक पूर्णांक पता चल गया है, तब आप फॉर्म भर सकते हैं। बशर्ते ये कि जहाँ पर मार्कशीट का नंबर मांगा जाएगा वहाँ पर एन ए लिख दीजिएगा बस, ठीक है। तो अगर आपका रिजल्ट आ चुका है, सिर्फ मार्कशीट नहीं है, तो क्रमांक के आगे एन ए लिखा जा सकता है, आवेदन आप कर पाएंगे। आ, लेकिन अगर आपका रिजल्ट अभी डिक्लेयर नहीं हुआ है, प्राप्तांक पूर्णांक आपको पता नहीं है, तब आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। तो ये कुछ सवाल थे, इसके आंसर मैंने आपको बताए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो अधिक से अधिक लोगों में से प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट कीजिएगा, आंसर मैं ज़रूर करूँगा। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।